हेलो फ्रेंड्स, आज हम देख रहे हैं क्यूब रूट्स के बारे में, जो UPTET और CTET साथ साथ आपका ये लेखपाल एसएससी वगैरह में बहुत पूछा जाता है। इसका कहीं कहीं डायरेक्ट यूज होता है, अदरवाइज ये इनडायरेक्टली ही यूज होता है। तो आपको ये जानना चाहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कोई भी कैलकुलेशन सिंप्लीफिकेशन वगैरह में। तो आपको जैसे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वन क्यूब क्या होता है, वन होता है। अगर टू का क्यूब करें हम तो एट आता है। इसी तरह थ्री का क्यूब करेंगे अगर तो ट्वेंटी सेवन आएगा। लेकिन हमको क्या करना है, यूनिट डिजिट लेना है। इसमें यूनिट डिजिट क्या है, सेवन आ गया। फोर का करेंगे तो सिक्सटी फोर, यूनिट डिजिट क्या है, फोर। फाइव में हमेशा फाइव ही होता है, चाहे वो स्क्वायर हो या फिर क्यूब हो। सिक्स में सिक्स आएगा आपका। अगर सेवन का करें तो थ्री आएगा, एट का टू आएगा, नाइन का नाइन ही आएगा और ज़ीरो तो ज़ीरो ही आता है। अगेन यहाँ पे वही चीज़ आपको फिर से रिपीट होता हुआ दिखेगा। वन है, एट है, seven, four, five, six, three, two, nine and zero. तो दोस्तों ये अच्छा, यहाँ पे आपको एक चीज़ और मेंशन कर लेना है, यहाँ पे यहाँ पे ज़ीरो होगा एक और, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको दिख रहा होगा, यहाँ से एक चीज़ निकल के सामने आती है आपके कि वन का अगर क्यूब करेंगे तो उसके जो वन का क्यूब करेंगे तो यूनिट डिजिट जो भी आएगा वो वन ही आएगा। ऐसे ही अगर टू का करेंगे तो एट आएगा, थ्री का करेंगे तो सेवन आएगा, फोर का करेंगे तो फोर ही आएगा, फाइव का करेंगे तो फाइव आएगा, सिक्स का करेंगे तो सिक्स आएगा, सेवन का करेंगे तो थ्री आएगा, नाइन एट का करेंगे हम तो आएगा हमारा टू, नाइन में हमारा क्या आता है नाइन, और ज़ीरो में तो ज़ीरो ही आता है। तो एक बात जानो आप, कौन से ऐसा नंबर जिनका सेम ही आता है क्यूब? फोर हो गया आपका, वन हो गया आपका, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, ज़ीरो हो गया, नाइन हो गया। ये ऐसे नंबर हैं जिनका क्यूब हमेशा सेम ही होता है। और इसी तरह हमने स्क्वायर में भी देखा था किसका स्क्वायर सेम आएगा यूनिट डिजिट पे। तो ये आपको चार्ट जो है आपको याद होनी चाहिए। क्यूब वगैरह कम से कम बीस तक याद करिए और स्क्वायर कोशिश करिए पच्चीस तक याद करने का। टेबल भी कम से कम पच्चीस तक याद करिए, बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा इसका। और मैथ्स में इसके वजह से आप चार पांच क्वेश्चन ज़्यादा ही करेंगे बाकी लोगों से, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा रोल आ जाता है कैलकुलेशन वगैरह में। तो इसी को लड़के क्या करते हैं, बेसिक से सॉल्व करते हैं, लिखते हैं, टाइम टेकिंग हो जाता है। तो आपको ये जुबान पे याद होना चाहिए।
तो इसको आप एक बार देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए, और हम चलते हैं क्वेश्चन, एक दो एग्जांपल देखते हैं, क्वेश्चन वगैरह देखते हैं, फिर हमारा सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसा कि आपको पता है, हमने देखा है पीछे टेबल में टू का क्या होता है एट, और एट का क्या होगा टू, वाइस वर्सा होता है, एक दूसरे का अपोजिट होता है। इसी तरह थ्री का अगर हम देखें तो क्या होगा दोस्तों सेवन, और सेवन का क्या होगा थ्री हो जाएगा। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। याद भी नहीं रखें तो भी कोई बात नहीं यार, सिंपल तो बात है। जैसे दो का क्यूब किया, दो दूना चार दूना आठ, आठ का क्यूब करोगे तो आपका यहाँ पे दो ही आएगा यूनिट डिजिट पे। तो ये तो आप जनरल से आइटम एक गेस कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन पे। आपको अगर दे देगा क्वेश्चन कि बताओ यहाँ पे ये CUBE ROOT है, और पूछ लेगा आपको पंद्रह छः दो पाँच यानी पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस। तो हमने क्या बताया था आपको कि देखो वो स्क्वायर रूट था तो हम लोग दो दो का पेयर ले रहे थे। ये क्या है, CUBE ROOT है, CUBE ROOT है तो इसमें क्या करना हमको तीन तीन का पेयर लेना है, तीन तीन का पेयर हमको लेना है। तो पहले तो क्या करेंगे, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे लास्ट का जो नंबर है उसको देखना है, क्या फाइव है। फाइव किसके क्यूब में यूनिट डिजिट पे आता है, तो पाँच पे ही आता है, पाँच हमेशा पाँच पे ही आता है। तो आपको तो ये तो एक अनुमान लग गया कि ये जो भी इसका क्यूब होगा, जो भी इसका CUBE ROOT होगा ऑप्शन में, उसके लास्ट में पाँच तो होना ही चाहिए। ये तो आपके दिमाग में पहले स्ट्राइक होना चाहिए। उसके बाद हमने क्या बोला, उसके बाद हमने ये बोला था कि स्क्वायर वाले, स्क्वायर वाले, स्क्वायर रूट वाले में क्या करें, दो का पेयर था उसमें दो दो यहाँ वहाँ से रिमूव कर रहे थे, यहाँ पे तीन तीन का पेयर है क्योंकि CUBE ROOT है तो यहाँ से तीन को आप हटाएंगे। बच्चा क्या, यहाँ पे बच्चा पंद्रह, पंद्रह बचा। अब एक बात बताओ, पंद्रह किसके CUBE ROOT से, किसके क्यूब से जस्ट बड़ा है या फिर बराबर है? दो का क्या होता है आठ, तीन का क्या होता है ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब जो पंद्रह है दो के क्यूब से जस्ट बड़ा है, जस्ट बड़ा है ना, छोटा वाला ही लेना है, सत्ताईस नहीं लेंगे क्योंकि सत्ताईस पंद्रह से ज़्यादा हो जा रहा है, उसलिए दो वाले को सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, सत्ताईस क्या है पंद्रह से बड़ा है उसलिए इसको नहीं लेंगे। यहीं एट क्या है पंद्रह से छोटा, उसलिए इसको ले लेंगे हम लोग। अब देखिए जैसे हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो पंद्रह की जगह हम लोग क्या बोला है, दो को सेलेक्ट करेंगे। अब जो आंसर आपका आया पच्चीस, यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपका लॉजिक समझना है। अब चलिए देखते हैं, सेम आपका स्क्वायर रूट वाले पैटर्न पे है, बस ये है यहाँ पे तीन का आपको पेयर लेना है, वहाँ दो का पेयर था, यहाँ पे तीन का पेयर है। तो चलिए बढ़ते हैं एक क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग। दोस्तों अगर हम बात करें अगली क्वेश्चन, जैसे यहाँ पे आपको दे देगा thirty nine three zero four. अब क्या है, इसको सॉल्व करो आप। सबसे लास्ट में क्या है, फोर। अब एक बात बताओ, हमने टेबल देखा था फोर किसके क्यूब में यूनिट डिजिट पे आता है, किस किस नंबर के, तो फोर आपको पता है फोर पे ही आता है। फोर का जब क्यूब करेंगे तो फोर ही आएगा, ठीक। जब भी फोर का क्यूब करेंगे तो फोर आएगा, यानी आपको एक अनुमान लग गया कि जो भी ऑप्शन में नंबर ऑप्शन दिया होगा उसमें वही ऑप्शन सही होगा जिसके लास्ट में फोर आया होगा, ठीक। इतना हो गया। उसके बाद क्या करेंगे, तीन डिजिट हम हटा देंगे वहाँ से, क्योंकि CUBE ROOT है और यहाँ पे तीन तीन का पेयर बनाना है। बचा क्या थर्टी नाइन। अब बताओ थर्टी नाइन किसके किसके क्यूब के बीच में आता है, या फिर किससे जस्ट बड़ा आता है, या फिर किससे जस्ट छोटा आता है, ये आपको देखना रहेगा। तो बताओ थर्टी नाइन कहाँ पे आएगा, कहाँ लाइक करेगा। तीन का क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, चार का क्यूब करेंगे सिक्सटी फोर। इतना समझ में आ गया। अब बताओ थर्टी नाइन किसके क्यूब से जस्ट बड़ा है या फिर बराबर है? बराबर तो है नहीं, बड़ा किससे जस्ट ट्वेंटी सेवन से, इसलिए हम लोग थ्री वाले को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, थर्टी नाइन लिखेंगे थ्री। और दोस्तों यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। अब एक बात बताओ, ये आपको दिखने में थोड़ा सा, जैसे आपको आपने पहले ही पढ़ा होगा, थोड़ा लॉजिक होता है इसमें, अदरवाइज़ इसमें कुछ है नहीं, इसका यूज़ वगैरह आ जाता है क्वेश्चन वगैरह में। तो चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब तो ये लॉजिक आपको पता चल गया, अब पॉइंट वाला हम क्वेश्चन उठाते हैं। मान लो अगर पंद्रह छः सौ पच्चीस और दशमलव अगर हम लगाएं यहाँ पे पंद्रह के बाद, तो भाई ये क्वेश्चन थोड़ा देखने में जो नहीं पढ़ा रहता उसको तो दिक्कत करेगा ही। आप क्या करेंगे, सबसे पहले पहला नंबर देखेंगे, लास्ट में क्या फाइव, तो जाहिर सी बात है फाइव फाइव में ही आता है। फिर तीन डिजिट उड़ा दो, बच्चा क्या पंद्रह, जब पंद्रह बचा तो पंद्रह किसके क्यूब के जस्ट बड़ा है या फिर किसके बराबर है। दो का क्यूब क्या होता है दोस्तों, आठ, तीन का क्यूब क्या होता है? Twenty seven. अब बताओ जस्ट किससे बड़ा है? एट वाले से, यानी एट में कौन सा आ रहा है? टू। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? टू लिख देंगे। अब हमने एक बात बताया था, एक लॉजिक समझाया था आपको स्क्वायर रूट वाले में, जब हम उसका दशमलव वाला निकाल रहे थे। यहाँ पे अब स्क्वायर रूट में क्या था, दो दो का पेयर बनना था, यहाँ तीन तीन का पेयर बनना है। तो एक बात बताओ, दशमलव के बाद कितना तीन तीन का पेयर बना है? दशमलव के बाद भाई तीन डिजिट का एक ही तो पेयर बना है, एक पेयर बना है। तो इसका मतलब जो हमारा आंसर आएगा वहाँ पे दशमलव के बाद सिर्फ एक डिजिट होना चाहिए। एक पेयर का मतलब एक डिजिट, दो पेयर का मतलब दो डिजिट, ठीक। दशमलव के बाद दो डिजिट, यहाँ पे क्या होगा, एक डिजिट दशमलव के बाद। तो अब बताओ यहाँ पे आपको एक ही पेयर दिख रहा है दशमलव के बाद, तो हमारा जो आंसर होगा उसमें दशमलव के बाद सिर्फ एक डिजिट होना चाहिए। तो जाहिर सी बात है हमारा दो के बाद अगर दशमलव लगाएंगे तो दशमलव के बाद एक डिजिट आ जा रहा है पाँच, यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया हुआ। तो ऐसे ही चलिए देखते हैं अगला एक दो क्वेश्चन और दशमलव वाले, फिर आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन रहा ये, उसी क्वेश्चन को हम लोग लेते हैं लेकिन थोड़ा टिपिकल बना के, जैसे दशमलव zero one five six two five ये ले लिया हमने। पाँच है तो यहाँ पाँच आएगा, तीन डिजिट उड़ा दो आप। पंद्रह है, पंद्रह किसके क्यूब के जस्ट बड़ा है या फिर बराबर है, तो आपको पता है दो का क्यूब का क्या होता है एट, तीन का क्यूब क्या होता है ट्वेंटी सेवन। तो हम क्या सेलेक्ट करेंगे, टू वाले को। तो यहाँ हमने क्या किया, टू ले लिया। अब एक बात बताओ, यहाँ तीन तीन का पेयर हमको बनाना है तो दशमलव के बाद कितना तीन तीन का पेयर बना है, एक तो आपका ये रहा, एक आपका ये रहा, यानी तीन तीन का दो पेयर है। तीन तीन का यहाँ पे दो पेयर बन रहा है, दो पेयर बना, दो पेयर का मतलब क्या होता है, दशमलव के बाद आपका दो डिजिट होना चाहिए यहाँ पे, ठीक, दशमलव के बाद दो डिजिट होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ दशमलव के बाद यहाँ दशमलव लगा दो, दशमलव के बाद दो डिजिट तो दिख रहा है आपको, दिख रहा है। अब उसके आगे क्या लगा दें हम लोग, जीरो। आया समझ में, जीरो पॉइंट टू फाइव, यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। तो इजी है। इसी तरह हम लोग देखते हैं ऐसे ही क्वेश्चन को सेम। अब देखिए क्या करते हैं हम उस क्वेश्चन में, दशमलव zero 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 one five six two five. ज़रा गौर करिएगा दोस्तों, पाँच है, पाँच लिखेंगे, तीन उड़ा देंगे हम लोग लास्ट में। पंद्रह को हम तब से देखते आ रहे हैं, पंद्रह का क्या होगा, पंद्रह वाला किसका होगा, यहाँ पे दो लिख देंगे। अब बताओ दशमलव के बाद हमारा कितना पेयर बनना है, तीन तीन का, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, यानी यहाँ पे तीन पेयर बन रहा है। तीन पेयर का मतलब क्या होगा, दशमलव के बाद एक दो तीन डिजिट आना चाहिए, दशमलव के बाद तीन डिजिट आना चाहिए। तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देखिए अगर यहाँ दशमलव लगा देंगे तो दो ही डिजिट आ रहा है, इसलिए हम लोग तीन डिजिट बनाने के लिए इसके आगे एक जीरो लगा देंगे, फिर यहाँ दशमलव। अब दोस्तों यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया zero point zero two five. तो इजी है, यही था आपका CUBE ROOT.